नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं Dr. Mrugesh Vaishnav, मनोचिकित्सक, अहमदाबाद, गुजरात से आपके साथ एक बाबा की मानसिकता का पृथक्करण करके कुछ कहना चाहता हूं। बाबा बोले, बारह साल के बाद नहीं, बाबा तो जब माइक मिला तब बोलते ही रहते हैं। तो बाबा बोले कि एलोपैथिक एक Stupid और दिवालिया साइंस है। corona की ट्रीटमेंट करते करते पहले chloroquin फेल हुई, उसके बाद Febiflue फेल हुई, उसके बाद Remdesivir, आइवरमेक्टिन, प्लाज्मा ट्रीटमेंट, यानी सब फेल हुआ, सब बेकार गया। बाबा तो ये भी कहते हैं कि जितने लोग ट्रीटमेंट लेते लेते हॉस्पिटल में मर गए, उनकी संख्या जो बाहर मर गए उससे ज्यादा है। बाबा कह रहे हैं कि ये allopathy ही corona की वजह से जो मौतें हुई है उसके लिए allopathy जिम्मेदार है। यानी allopathy झूठा साइंस है, फर्जी है, उसकी रिसर्च भी झूठी है। उतना ही नहीं, सारे एलोपैथिक डॉक्टर्स भी झूठे, सब झूठे। सच्चा कौन भाई? बाबा कहता है कि वो ही सच्चे हैं। वो ही कहते हैं कि उनके पास सारे दर्दों की, चाहे corona हो, डायबिटीज हो, ब्लड प्रेशर हो, कुछ भी हो, आपको बाबा के पास उसकी दवाई है। तो भाई बाबा ये बात कह रहे हैं, उस पर काफी लोग मुझे कई प्रश्न पूछ गए कि अरे भाई क्या हुआ, ये Baba Frustrated है क्या, जरा देखो बताओ, या तो फिर बाबा की मानसिकता संकुचित है, कोई बड़ा criminal है, कोई बड़ा शातिर बिजनेसमैन है, या तो बाबा किसी का माउथपीस बन के बोल रहा है, या तो फिर आ, आ, बाबा साबुन और तेल क्या क्या बेचते रहते हैं। इस व, इस वजह से उन्होंने अपनी भावना ही खो दी है कि corona वॉरियर्स की शहादत पर वो ऐसा धंधा करने की बात बताए। बाबा तो क्या अपने आप को कह रहे हैं कि वो भारतीय संस्कृति के, आइडियोलॉजी के, हिंदू धर्म के एक ही रक्षक है, एकमात्र देशभक्त है, बाकी सब बेकार, सब देश विरोधी तत्व है। अब देखिए बाबा के बारे में ये सारे जो सवाल है, उससे मेरे मन में एक बात आती है। एक शेर है, एक ही उल्लू काफी है बर्बाद गुलिस्ता करने को।
देखिए ये कौन है वो तो पब्लिक तय करेगी, लेकिन बाबा के बारे में जो लोगों ने पूछा है इसमें ये मैं ये कहता हूं Frustrated है क्या? अरे Frustrated क्यों नहीं होंगे? देखिए corona के लिए जब चार लाख केसेस से ज्यादा केसेस होने लगे तब हजारों अस्पताल की बेड नई नई शुरू हुई, Remdesivir लाखों की मात्रा में खरीदे गए, oxygen के लिए तो सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर देना पड़ा। सरकार ने जो corona की ट्रीटमेंट गाइडलाइन की इसमें ये सारी दवाई शामिल की, ये सारी प्रोसीजर गवर्नमेंट की है भाई। जिनके मंत्री को अपने आसपास बिठा के बाबा कोरोनिल की बात कर रहे थे उन्हीं की गाइडलाइन है, लेकिन उन्होंने कोरोनिल खरीदी नहीं, गाइडलाइन में आई नहीं, कोरोनिल का धंधा हुआ नहीं, तो फिर बाबा फ्रस्ट्रेट क्यों नहीं होंगे? अच्छा, दूसरी बात है कि क्या ये संकुचित मानसिकता वाले हैं? अरे भाई देखो अभी तो क्या है, वो कुप मंडुक कहते हैं ना, बारिश नहीं आई है, बाहर नहीं निकले, लेकिन ये बाबा कभी टर टर कर रहा है डॉक्टर को, पता नहीं ड्राउन कहते हैं क्या कहते हैं, लेकिन संकुचित मानसिकता तो हो सकती है। तो कुछ लोग कहते हैं कि भाई criminal है, ये तो तय गवर्नमेंट करेगी, कानून करेगा, क्योंकि उन्हें तो किसी को नहीं छोड़ा, गवर्नमेंट को नहीं छोड़ी, आईसीएमआर को नहीं छोड़ा, पूरी जो सारी संस्था उनको नहीं छोड़ा, उतना ही नहीं एपिडेमिक्स को भी नहीं छोड़ा एक्ट को, और उतना ही नहीं कहता है कि मुझे पकड़ने वाला है कौन, बाप है शक्ति, यार ये तो सर्वोपरि है भाई। तो कानून और गवर्नमेंट को जो तय करना करेगी, मैं उसमें कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। तो क्या मानसिक संतुलन बाबा का क्या है, सोचना पड़ेगा भाई, क्योंकि इसमें ऐसा है कि अगर वो चाहते हैं तो हमारे काफी सहयोगी एसोसिएशन के आठ हजार psychiatrist हैं, कोई भी मदद कर सकते हैं, आ, लेकिन वो तो नहीं चाहेंगे, क्योंकि जो इंसाइट होनी चाहिए ना, जो वास्तविकता के साथ संपर्क होना चाहिए ना, वो तो कब का उन्होंने छोड़ दिया है, तो वो तो नहीं चाहेंगे। तो क्या है, वो शातिर बिजनेसमैन है भाई, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे corona वॉरियर्स के खिलाफ बोला जाए, उनकी शहादत के खिलाफ बोला जाए, धंधा होना चाहिए। उतना ही नहीं, बाबा तो वहां तक कहते हैं कि इतने डॉक्टर मर गए जो खुद की दवाई नहीं कर सकते हैं, वो दूसरों की क्या करेंगे। तो सारे लोगों में एक भय पैदा कर रहे हैं देखिए, और इनसिक्योरिटी पैदा कर रहे हैं। allopathy कुछ नहीं करेगी, जीवन बचाना है तो सिर्फ आओ patanjali बाबा के शरणम, और कुछ नहीं आपके लिए चलेगा। ये बाबा कहते हैं। ये बात मुझे हिटलर की याद दिलाती है। हिटलर ने ये कहा था जर्मनों को कि ये यहूदी है, बहुत बड़े तुम्हारे दुश्मन है, तुम्हें मार डालेंगे, बिल्कुल विरोधी है, मत जाओ। सारे जर्मन हिटलर की सेना में एक के बाद एक भर्ती होने लगे। फिर क्या हुआ? बर्बाद कर दिया विश्व को। तो यही तो बात है जो लोगों को समझना बहुत ही जरूरी है। और बाबा अंत में ये कहते हैं कि भाई ये भारतीय संस्कृति का, हिंदू धर्म का देशभक्त कोई कहा जाए, रक्षक कहा जाए, तो वो सिर्फ एक है। मेरे हिसाब से ये बातें लोगों को समझनी चाहिए और कौन कौन सी पथी किसको सही करेगी समझना चाहिए। देखिए, allopathy एक ट्रांसपेरेंट साइंस है, दवाई बनाता है, रिसर्च करता है और रिसर्च वर्ल्ड ओवर में होती है, हजारों जर्नल में पब्लिश की जाती है। अपनी ही जो रिसर्च होती है उसको इसके खिलाफ भी रिसर्च चलती रहती है, नई नई दवाई आती है। इतना प्रोग्रेस हुआ, कितने साइंटिफिक लैब के इंस्ट्रूमेंट आए, कितने इन्वेस्टिगेशन, सीटी, एमआरआई, अरे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक आ गया। तब आप कहां तक ये कुपमंडूक बातें करेंगे? और देखिए, झगड़ा कोई ayurveda और एलोपैथिक के बीच में नहीं है। अगर किसी भी तरह की ट्रीटमेंट किसी भी डिजीज के लिए, प्रिवेंटिव के लिए है, कुछ भी है। देखिए, एलोपैथिक दवाई भी प्रिवेंट corona के लिए दी गई थी, क्याड़ा भी दिए गए थे, नहीं हुई, इम्यूनिटी नहीं बढ़ी, लोगों को ये हो गया। तो क्या किसी का माउथपीस बनकर आप ये कह रहे हो कि ये सारी चीजों के लिए allopathy से जिम्मेदार है? ये बात गलत है, लोगों को समझनी है। और इस तरह के जो व्यापारी है इनको पहचान के सही बात को सही ठहराना है। तो नमस्कार, फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय Indian Medical Association and Allopathy.